जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है अय्यूब की पुस्तक, उसका 28वां अध्याय और उसका 7वां और 9वां वचन। वचन कहता है, उस मार्ग को न तो कोई चील जानती और न कभी बाज की दृष्टि उस पर पड़ी है। और दूसरा वचन, वो चकमक की चट्टान पर अपना हाथ लगाता और पर्वतों को पूर्णतः पलट देता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थी वचन के लिए। यहाँ पर किस मार्ग की बात हो रही है? यहाँ पर कौन से मार्ग को बताया जा रहा है? वो मार्ग एक ही है और वो है प्रार्थना का मार्ग। जो व्यक्ति, जो भाई, जो बहन प्रार्थना में लीन रहता है, जो निरंतर प्रार्थना करता है, उसके पास वो हथियार है। वो परमेश्वर की योजनाओं को बदल सकता है। जो निरंतर प्रार्थना करता है, शैतान उसको देख नहीं सकता। इसलिए उसने कहा है कि उस मार्ग को ना कोई चील जानती है, कोई दुष्ट आत्मा, कोई शैतान की शक्ति उस मार्ग को देख नहीं सकती जिस मार्ग पर प्रार्थना करने वाला बैठता है। दोस्तों, आपके जीवन में कोई भी मार्ग ऐसा हो जो कि कठिन हो, आपको लगता है कि आपके जीवन में ये रास्ता, ये मुसीबत, ये पल, ये मौसम अच्छा नहीं है, आप प्रार्थना करिए, आप प्रार्थना करिए मेरे भाई, आप प्रार्थना करिए मेरी बहन, परमेश्वर रास्ता दिखाएगा, परमेश्वर आपको सही दिशा दिखाएगा, क्योंकि आपकी प्रार्थना परमेश्वर पर तुरंत पहुंचती है, तुरंत परमेश्वर आपकी प्रार्थना सुनता है। हालेलुया। परमेश्वर कभी भी विलंब नहीं करता है उसका जवाब देने के लिए। ये शैतान है जो आप, जो परमेश्वर की प्रार्थना आप तक पहुंचाने में विलंब करता है। इसलिए परमेश्वर ने हमें अधिकार दिया है कि शैतान को हम, हम अपने जीवन से निकालें। इसलिए प्रार्थना करते समय आप शैतान को निकालें, फटकारें, उस रास्ते से हटाएं जहां से परमेश्वर की आशीषें आपके जीवन में आने वाली हैं। इसलिए विश्वास के संग हम उस रास्ते को, उस आशीष को, उस प्यार को पाएं जो परमेश्वर हमें देता है। परमेश्वर कभी विलंब नहीं करता है हमारी प्रार्थनाओं को सुनने के लिए, और वो तुरंत उत्तर देता है। धर्मियों की प्रार्थनाओं को सुनने में परमेश्वर उसी समय उत्तर देता है, वो अपना कान लगाए रखता है। इसलिए दोस्तों, मेरे भाई, मेरी बहन, हम कभी भी किसी भी मुसीबत से विचलित ना हो। कोई भी मुसीबत हमारे जीवन में हमारे जीवन को नियंत्रित नहीं कर सकती है। कोई भी मुसीबत, कोई भी सिचुएशन हमारे जीवन को नियंत्रित नहीं कर सकती है, बल्कि हमें परमेश्वर ने शक्ति दी है कि हम उस सिचुएशन पर अधिकार जताएं, उस सिचुएशन को नियंत्रित करें। सुना दोस्तों आपने, हमें नियंत्रित करना है सिचुएशन को। सिचुएशन हमें नियंत्रित नहीं कर सकती, क्योंकि हमारे पास परमेश्वर है, हमारे पास यीशु है, हम शुद्ध हो चुके हैं, हम धर्मी हैं और हम परमेश्वर के बनाए हुए हैं, हम परमेश्वर के चुने हुए हैं। इसलिए कोई भी, कोई भी मुसीबत, कोई भी शैतानी शक्ति हमारे जीवन को हिला नहीं सकती है, क्योंकि हमारे पास हथियार है और वो हथियार है प्रार्थना।
इसलिए दूसरा वचन क्या कहता है कि वो चकमक की चट्टान पर अपना हाथ लगाता और पर्वतों को पूर्णता पलट देता है। कोई भी पर्वत, कोई भी पहाड़, कोई भी मुसीबत का पहाड़ अगर आपके सामने है मेरी बहन, तो आप प्रार्थना करिए और वो पहाड़ उलट जाएगा, वो पहाड़ पलट जाएगा, क्योंकि आपकी प्रार्थनाओं में वो शक्ति है। कोई भी शैतानी शक्ति हमारे जीवन में काम नहीं कर सकती है, कोई भी नहीं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें, हमें वो अधिकार दिया है, हमें वो सामर्थ्य दिया है। हम उस सामर्थ्य का उपयोग करें मेरे भाई मेरी बहन, और हम विचलित ना हो, हम दुखी ना हो, हम डरे नहीं, हम घबराए नहीं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें, हमें घबराहट की आत्मा नहीं दी है, डर की आत्मा नहीं दी है, हमें आज़ादी की आत्मा दी है, सुख की आत्मा दी है, शांति की आत्मा दी है, आनंद की आत्मा दी है। इसलिए हमें डरना नहीं है कोई भी सिचुएशन। बस हम ये ख्याल रखें कि हम परमेश्वर के मार्ग पर चल रहे हैं। हम ये ख्याल रखें हम कोई भी बात परमेश्वर से विरुद्ध नहीं कर रहे हैं, सारी बातें हम परमेश्वर के योग्य कर रहे हैं। हमें परमेश्वर के राज्य के बढ़ाने के लिए हमने काम किया है, हमने कोई गलत काम नहीं किया है। हमें बस उसी का ख्याल रखना है। हालेलुया। इसलिए कोई भी रिश्ता, कोई भी शैतानी शक्ति आपके जीवन में काम नहीं कर सकती है। यहाँ पर मुझे एक उदाहरण याद आ रहा है हिजकिय्याह राजा का। हालेलुया। हिजकिय्याह राजा जो कि परमेश्वर से प्रेम करता था, लेकिन उसके दिन वो बीमार था और वो मरने वाला था। यशायाह नबी उसके पास गया और उसने कहा कि हिजकिय्याह राजा, तेरे दिन बहुत ही कम है, तू मर जाएगा। हालेलुया। यशायाह अड़तीस का दो। तो हिजकिय्याह राजा रोने लगा। वचन क्या कहता है? तब हिजकिय्याह राजा ने दीवार की ओर मुंह फेर कर यहोवा से प्रार्थना की और कहा, हे यहोवा, मैं तुझसे विनती करता हूं, स्मरण कर कि मैं तेरे सामने सच्चाई और संपूर्ण मन से कैसे चला हूं और जो तेरी दृष्टि में ठीक है वही करता आया हूं। और हिजकिय्याह राजा बिलख बिलख कर रोया। चौथा वचन, तब यहोवा का ये वचन यशायाह के पास पहुंचा। पांचवा वचन, हिजकिय्याह के पास जाकर कहे कि तेरे पूर्वज दाऊद का परमेश्वर यहोवा यूं कहता है कि मैंने तेरी प्रार्थना सुन ली है, मैंने तेरे आंसुओं को देखा है, देख मैं तेरे जीवन में पंद्रह वर्ष और बढ़ा दूंगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर। देखा, सुना आपने, निरंतर उसी समय हिजकिय्याह राजा ने प्रार्थना की और उसी पल परमेश्वर ने जवाब दिया। इसलिए दोस्तों, हमें बिल्कुल घबराना नहीं है। प्रार्थना हमारे पास हथियार है। हमने कोई काम गलत नहीं किया है, हमने परमेश्वर के राज्य की बढ़ोतरी के लिए अपने आप को समर्पित किया है। इसलिए हमारे रास्ते में कोई भी पहाड़ आएगा, हम हाथ लगाएंगे, वो पहाड़ निकल जाएगा। शैतान हमारे जीवन में कुछ भी गड़बड़ स्थिति पैदा करेगा, हम वो सारी स्थितियों को संभालने के योग्य हैं। वो सारी स्थितियां हमारे वश में हैं, क्योंकि पृथ्वी हमारे वश में है, क्योंकि परमेश्वर का आशीष हमारे साथ है, क्योंकि सम, क्योंकि, अ, परमेश्वर का सामर्थ्य हमारे अंदर है और हमें परमेश्वर ने अधिकार दिया है। प्रार्थना कर, मांग, मांग और उससे बोल तू और मैं तुझे दूंगा। उसी पल पतरस जब जेल में था, उसके साथियों ने प्रार्थना की और वो जेल से आज़ाद हुआ। मेरे दोस्तों, Bible में कई बार यीशु मसीह ने कई बार प्रार्थना की है, अपने चेलों को चुनने से पहले प्रार्थना की है, कई बड़े चमत्कार करने से पहले चमत्कार किए हैं, आप, आप प्रार्थना की है। दोस्तों, प्रार्थना में बहुत शक्ति है। मैं अभी कुछ दिन पहले, कुछ महीनों पहले इजराइल गया था। वहाँ मैंने पाया, वहाँ मैंने वो जगह देखी मिस्र में जहाँ पर मूसा ने लाल समुद्र को दो भागों में बांटने से पहले प्रार्थना की थी। सुना दोस्तों, आपने प्रार्थना में बहुत शक्ति है। वहां पर मूसा आया, उसने घुटने टेक के प्रार्थना की और उसके बाद हाथ उठाया और समुद्र दो भागों में बंट गया। आपका समुद्र अगर आपको विचलित कर रहा है, आपकी मुसीबत अगर आपको विचलित कर रही है, आपका दुख अगर आपको विचलित कर रहा है, वो सिचुएशन आपको विचलित कर रही है, अगर आपके रिश्ते आपको विचलित कर रहे हैं, मेरे भाई मेरी बहन, विचलित होने की जरूरत नहीं है। घुटने टेकिए और प्रार्थना करिए और हाथ उठाइए, देखिए हर समस्या सामने से निकल जाएगी, हर चट्टान पिघल जाएगी, हर चट्टान वहां से बिखर जाएगी। इसलिए विश्वास करिए, आपके पवित्र सामर्थी यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। विश्वास करिए, आपका पिता, आपका प्रभु आपकी तरफ कान लगाए है। इसलिए रोइए मत, दुखी मत होइए, आंसू मत बहाइए, घुटने टेकिए, हाथ उठाइए और परमेश्वर के सामने प्रार्थना करिए, वो उसी पल आपको जवाब देगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर, यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते हैं, धन्यवाद देते हैं। आज का दिन पवित्र है, सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आपकी आपका आशीष मांगते हैं और वो शक्ति मांगते हैं, प्रार्थना वो उनके जीवन में काम करे और वो इसका इस्तेमाल करे। मेरी ऐसी प्रार्थना है, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। प्रार्थना आपने सुनी कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।